वंदे मातरम स्टूडेंट्स, क्योंकि हम कर रहे हैं रिवीजन, तो अभी एग्जाम में मैचिंग भी आने वाला है, तो उसका भी हमें रिवीजन करना है। जो आपकी टेक्स्ट बुक में मैचिंग्स है उसमें से मैंने दो लिए हैं, ये दोनों एज इट इज भी आ सकते हैं या तो फिर इसका मिक्सअप भी आ सकता है, तो आपको अच्छे से लर्न करना है। ओके, और नोट डाउन भी कर लेना है। रिवीजन के हेडिंग के नीचे हमने जैसे MCQs and filling the blanks लिखे, उसके नीचे से ही मैच द फॉलोइंग स्टार्ट कर लेना है। यहाँ पे है पार्ट ए बी, पहला मैचिंग है आगे के चैप्टर का, हिस्ट्री के पोर्शन का। तो इसमें है फर्स्ट वन इज रिकॉर्ड, भोजपत्र, ताम्रपत्र, बी सी एंड डी। यहाँ पे है before birth of Christ, Anno Domini, bark of birch tree, text engraven copper plates, text engraven stone और मेटल्स। अभी आप इस तरीके से मैच कर सकते हो, यहाँ पे जैसे मैंने आंसर्स लिखा है वैसा लिख सकते हो, या तो फिर दोनों भी कर सकते हो। ओके, मार्क्स आपको किसी भी तरीके से मिल, मिल जाएंगे, लेकिन आपको सही लिखना है, राइट। अगर गलत लिखा होगा तो नहीं मिलेंगे obviously. First one is record, तो रिकॉर्ड यहाँ पे आएगा टेक्स्ट एनग्रेवन स्टोन और मेटल। उसके बाद है भोजपत्र, तो भोजपत्र यहाँ पे रहेगा सी में, bark of a birch tree. इसके बाद है ताम्रपत्र, उसका आंसर रहेगा डी में, text engraven copper plates. B C का फुल फॉर्म होता है before birth of Christ, A D का फुल फॉर्म होता है एनो डोमिनी। आंसर्स भी लिखे हैं मैंने यहाँ पे, फर्स्ट के साथ ई, सेकंड के साथ सी, थर्ड के साथ बी, फोर्थ के साथ ए एंड फिफ्थ के साथ बी। ओके, अभी नेक्स्ट वाला जो मैचिंग है वो भी आपके हिस्ट्री के चैप्टर का है, तो ये भी आपको अच्छे से याद करना है, राइट। यहाँ पे है ए बी, या ए में है मगध, गांधार, वत्स एंड अवंती, और बी में है कौशाम्बी, उज्जैनी, राजगिरी एंड तक्षशिला। तो मगध के साथ आएगा राजगिरी, गांधार के साथ आएगा तक्षशिला, वत्स के साथ आएगा कौशाम्बी एंड अवंती के साथ आएगा उज्जैनी। एक फर्स्ट के साथ सी, सेकंड के साथ डी, थर्ड के साथ ए एंड फोर्थ के साथ बी। तो ये थे आपके दो मैचिंग। अभी नेक्स्ट हम देखेंगे ट्रू फॉल्स, और वो आपको नोट डाउन करने हैं। तो यहाँ पे मैंने हेडिंग दिया है ट्रू फॉल्स का, और फर्स्ट ट्रू फॉल्स है। यहाँ पे आप इस तरीके से ट्रू फॉल्स में राइट रॉन्ग कर सकते हो, otherwise T R U E tree true N F L S E false, इस तरीके से आप लिख भी सकते हो। Okay, first one is BC means before common era, तो आंसर रहेगा हमारा राइट। बीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? बिफोर कॉमन एरा, तो ऑब्वियसली राइट है। Second one is Dholavira had rain water harvesting system, right. Third one is there are mainly seven Vedas, no there are mainly four Vedas, तो आंसर रहेगा हमारा false. Fourth one is stone implement were used in stone age, stone implements जो है वो स्टोन एज में उसका यूज किया जाता था, तो आंसर रहेगा हमारा राइट।
Then after fifth one is primitive man has drawn pictures in of lion and tiger in Bhimbetka. Bhimbetka में जो है वो पिक्चर्स ड्रॉ करते थे लायन एंड टाइगर, तो आंसर रहेगा हमारा false. Six one is, six one हमारा है Buddha had attain enlightenment in Sarnath. Buddha ने जो अपना एनलाइटमेंट है वो फर्स्ट अटेन सारनाथ में किया था, तो आंसर रहेगा हमारा wrong. Seventh one is Buddha gave his first sermon in Bodh Gaya. बौद्ध गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने अपना पहला उपदेश बोधिगया में दिया था, आंसर रहेगा हमारा false. Eight one is Neptune is blue colour planet. Neptune जो ब्लू कलर का है जी ना, तो आंसर रहेगा false. Moon is self illuminated. Moon जो है वो स्वयं प्रकाशित है, खुद चमकता है नहीं, वो सन के प्रकाश से चमकता है, तो आंसर रहेगा false. Tenth one is on twenty first June it is winter on Tropic of Cancer. Twenty first June को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे विंटर रहता है, नहीं, जून जो होता है हमारे यहाँ पे समर वेकेशन, तो आंसर रहेगा हमारा फॉल्स, क्योंकि उस समय क्या होता है summer. Next one is the horizontal line is drawn on the earth are called latitudes. Earth के ऊपर जो हॉरिजॉन्टल लाइन हम ड्रॉ करते हैं उसको हम लैटिट्यूड्स कहते हैं, राइट, और वर्टिकल जो होती है उसको हम बोलते हैं longitudes. Twelfth one is it is very cool on equator. Equator पे बहुत कूल रहता है, नहीं, इक्वेटर जो है वहां पे सन की रेज सीधी आती है, इसलिए वहां पे ज्यादा क्या होती है, गर्मी होती है, तो आंसर रहेगा हमारा false. Thirteen one is 90 degree north latitude is called north pole, तो आंसर रहेगा हमारा राइट। जो यहाँ पे अगर लिखा है 90 degree S latitude is called north pole, तो आंसर रहेगा रॉन्ग। क्यों, एन किसकी साइन दिखाता है, नॉर्थ डायरेक्शन की साइन दिखाता है, राइट, और एस जो होता है वो साउथ डायरेक्शन की साइन दिखाता है। Okay, fourteen one is the ocean have become our water ways. Ocean जो है वो हमारा वाटर वेज बना हुआ है, तो आंसर रहेगा right. Fifteen one is biosphere consist of variety of life forms. Biosphere जो है उसके ऊपर लाइफ फॉर्म्स की बहुत सारी वेराइटीज है, तो हम सब है वहां पे, है ना, तो आंसर रहेगा राइट। सिक्सटीन है existence of oxygen in the environment is up to the height of 150 kilometres. Environment का जो एग्जिस्टेंस है वो 150 किलोमीटर्स तक ही है, नहीं उससे ज्यादा है, तो आंसर रहेगा हमारा फॉल्स। सेवनटीन नंबर का है our country is made up of cities. Countries जो सिटी से बनी है, नहीं, वो बहुत सारे संघ से बनी है, फेडरल स्टेट है हमारा इंडिया, तो आंसर रहेगा हमारा फॉल्स। एटीन है monarchical ruler is selected without election. Monarchical ruler जो है उसमें इलेक्शन नहीं किया जाता है, तो आंसर रहेगा right. In democracy power lies in the hands of people. Democracy में जो सारे पावर्स होते हैं वो लोगों के हाथ में होते हैं, तो आंसर रहेगा राइट। ट्वेंटी है some seats are not reserved in election. Election में कुछ सीट्स है वो रिजर्व नहीं की जाती है, तो आंसर रहेगा फॉल्स, क्योंकि इलेक्शन में कुछ सीटें रिजर्व रखी जाती है। तो यहाँ पे थे हमारे ट्रू फॉल्स से आपको लिखने हैं और इस तरीके से साथ में उसके आंसर्स भी लिखने हैं। लिखते लिखते ही आपके सारे लर्न हो जाएंगे, ध्यान से लिखना है। ओके, Next one is give the meaning of following term. जो नीचे जो टर्म दिए है उसकी डिफा-, उसको डिफाइन करना है, उसके मीनिंग्स बताना है। हेडिंग ये भी हो सकता है कि define the following word. Okay, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं, लेकिन सब जैसा यहाँ पे लिखा है वैसे ही आपको लिखना है। फॉर एग्जाम्पल सीई, सीई का full form CE means common era, बहुत ही ईजी है, राइट। उसके बाद है AD, AD means anno Domini which means years after birth of Jesus Christ. ये जो है आपको साथ में लिखना है, ये एग्जाम में भी आएगा। एग्जाम में सिर्फ आपको इतना हेडिंग दिया रहेगा, आपको ये एक्सप्लेन करना है। Third one is birch bark. Thin inner layer of the tree name birch on which ancient text were written. Birch bark किसको बोला जाता है कि इनर लेयर जो होता है ट्री का उसका नाम होता है बिर्च, जिसके ऊपर एंसाइंट टेक्स्ट लिखे हुए हैं उसको बोलते हैं birch bark, right. Next one is stone inscription. Stone inscription हम किसको बोलते हैं? An inscription carved on stone is known as stone inscription. Then after gun, gun किसको बोलते हैं? Gun word was used for group of many members. Gun means organization of group. ये दोनों उसकी मीनिंग है, ये दोनों साथ ही में आपको लिखने हैं। उसके बाद गण जैसे उसी तरीके से संघ, तो संघ का मीनिंग भी यही होता है, लेकिन वो क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन और असेंबली। संघ का मीनिंग होता है ऑर्गेनाइजेशन और असेंबली। सेवंथ वाला क्वेश्चन है हमारा उत्तरायण या तो फिर उत्तरायण जो हम सेलिब्रेट करते हैं, तो उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। The direct rays of the sun being to fall towards north of equator. This northern solstice occurs on 22nd December. Sun enters Makar Rashi on 14 January, so it is called Makar Sankranti. इसमें फोर सेंटेंस है, चारों के चारों आपको लिखने हैं तो ही आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, राइट। और बहुत ही इजी है। The direct rays of sun being to fall towards north of equator. Equator के नॉर्थ साइड में सन की डायरेक्ट जो, अ, सन रेज होती है वो आती है। This northern solstice occurs on 22nd December. 22nd December को नॉर्थन सोल्स्टिस अकर होती है। सन, अ, सन एंटर्स मकर राशि ऑन 14 जनवरी। उसकी वजह से जो 14 जनवरी है उसमें सन जो होता है वो मकर राशि में प्रवेश करता है, इसीलिए उसको मकर संक्रांति भी हम बोलते हैं। तो जैसे उत्तरायण है इसी तरीके से दक्षिणायन की भी डेफिनेशन है यहाँ पे। From 22nd June the direct rays of the sun shift from Tropic of Cancer towards south of equator. It is called Dakshinayan. 22nd June या आगे हमें याद उत्तरायण, अ, में याद रखना है 22nd दिसंबर, राइट। और यहाँ पे हमें याद रखना है 22nd जून। सन की डायरेक्ट सन रेज जो है वो दक्षिण दिशा में, साउथ में, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होती है, साउथ पे, तो इसकी वजह से उसको दक्षिणायन बोला जाता है। दोनों डेफिनेशन वैसे आप देखो तो बड़ी है लेकिन बहुत ही इजी है। तो आज हमें इतना ही लर्न करना है, आगे का रिवीजन जो है वो नेक्स्ट वीडियो से करेंगे। तब तक आपको ये नोट डाउन करके अच्छे से लर्न करके प्रैक्टिस करके समझ लेना है ताकि एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। वंदे मातरम।